सभी को नमस्कार। आप कैसे हैं? अगर आप नई स्विफ्ट का इंतजार कर रहे हैं हैं तो यह खबर आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकती है। यहाँ हम आपको नई स्विफ्ट से जुड़ी तमाम नई जानकारियां से रहे हैं। ऑल न्यू स्विफ्ट, देश की सबसे बड़ी कार निर्माता कंपनी MarutiSuzuki इन दिनों अपनी नई स्विफ्ट स्विफ्ट कार को लेकर चर्चा में है। लगातार नई स्विफ्ट के बारे में जानकारियां मिल रही है। अब खबर आ रही है कि भारत में नई स्विफ्ट को इस साल मई में Launch किया जाएगा। इतना ही नहीं, डिजायर डिजायर फेसलिफ्ट भी Launch के लाइट तैयार है। अगर आप नई स्विफ्ट का इंतजार कर रहे हैं हैं तो यह खबर आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकती है। यहाँ हम आपको नई स्विफ्ट से जुड़ी तमाम नई जानकारियां से रहे हैं। आइए जानते हैं इस बार नई स्विफ्ट में क्या कुछ खास और नया देखने को मिलने वाला है। 9 मई को Launch होगी नई स्विफ्ट। रिपोर्ट्स के मुताबिक MarutiSuzuki की नई स्विफ्ट इस साल 9 मई को Launch की जा सकती है। कई बार भारत में इसे टेस्टिंग के दौरान देखा गया है। इस बारे में कई बड़े बदलाव होने जा रहे हैं। ग्राहकों की जरूरत के हिसाब से इसमें नए फीचर्स को शामिल किया जाएगा। नई स्विफ्ट के डिजाइन में इस बार काफी नयापन देखने को मिलेगा। कार में नया bonnet, bumper, headlights, front grille, side design और रियर लुक में भी बदलाव किए जाएंगे। इसके अलावा कैबिन के डिजाइन को पूरी तरह से बदल दिया जाएगा। कई नए फीचर्स को भी शामिल किया जाएगा। इस बार नई स्विफ्ट में आपको बड़ा डिस्प्ले मिलेगा। नई स्विफ्ट में के इंजन को फिर से ट्यून किया जाएगा। नए मॉडल में नया अपग्रेड पेट्रोल इंजन मिलेगा जो कि हाइब्रिड फीचर से लैस होगा। यह इंजन बढ़िया माइलेज के साथ पावरफुल परफॉर्मेंस ऑफर करेगा। इसमें मैनुअल और एएमटी गियरबॉक्स का ऑप्शन मिलेगा। नई स्विफ्ट की लंबाई 15 mm ज़्यादा होगी, लेकिन 40 mm इसकी चौड़ाई को कम किया जाएगा। यह 30 mm ज़्यादा ऊंची होगी।